बचपन एक ऐसा सब्द है जिसे हमारा संबंध जन्म से ही जुड़ा होता है फिर जब भाग दौर से बड़ी जिन्दगी में जब पुराने दोस्ट यहर कभी मिलते हैं तो तमाम सारी बचपन की यादे सारी की गई मस्तियां एकदम ताजा हो जाती हैं खेर यादे तो तब ताजा होती हैं जब दोस्ट मिलते हैं लेकिन हम जब भी आपसे मिलते हैं तो एक ताजे और नई जोस के साथ मिलते हैं तो वीडियो को लास ब्यरूह दिखना क्योंकि अगर आपको future बे अपना startup कोलना है तो ये वीडियो आपको लिए काफी helpful सावित होगी चले वीडियो शुरू करते हैं तो ये कहानी शुरू होती ही दोस्तों नीरज कककरजी से जो कि Hector Beverages के co-founder और CEO भी है अपनी कमपणी सुरू करने से पहले इन्होंने सबसे पहले MDI से पढ़ाई करा Management Development Institute गुडगाओं के अंदर उसके बाद इन्होंने अपनी प्रफेस्रान जन्दी की सुरूआत करी हिंदुस्तान Coca-Cola Beverages Limited से यहां इन्होंने अपनी जिंदगी के बड़े महत्वपुन साथ साल भीता है इस कमपणी के अंदर area operations से से बड़े-बड़े key roles के उपर अमेरिका की है और यहीं चीज थे यह बार भार हमेज़ा सूचते थे कि इसको लेकर के एक Indian substitute होना ही चाहिए और इनका यह सबना तब पूरा हुआ जब इनके बाकी के तीन दोस्तों ने इनको जोइन किया नीरज बियानी, सुहा समिस और जेम सुनोतल चारों इमेल करके साल दे और नौ में हेक्टर वेवरेज़ेज के सुरुवात करी जैसा कि इनके इनके दोनों प्रोट्ट्स से मार्केट में काफ़ी कुछ अच्छा रिसमस मेली रहता लेकिन वह यह कोफांडर्स कुछ ने थे क्यों क्यों उन्हों ने जिस लिए पर देखा था कि हम यह कंपणी को वहां पर लेके जाना है उसके लिए उनको कोई ऐसा प्रोड़क्ट मिला है नहीं कि जिससे इनकी मार्केट में अपनी अलग पहचान बन सके फिर एक दिन के लिए चारों को फॉंडर्स अपने में जगरते थे मुझे कम दे दिया मुझे ज्यादा दो उसी पिचनों ने सोचा कि वह यह जो आमपना की प्रोड़क्ट है इससे हमारी बच्पन की काफ़े सारी याद जूड़ हुई है टेकिन मार्केट में देखने जाओ तो यह यह सब प्रोड़क्ट मिलते ही का है बिला जूड़ा के देखें तो कोक है पेपसी है माजा है फ्रूटी है यही सब है रियल फ्रूट बेस जूस कोई है नहीं और अगर है भी तो एकाद ब्रांड ही तैसे कि एक रियल जूस आता है वो भी मतलब लिमिटेट फ्लेवर्स के है और प्रिजर्वेटिव भी जाले आता है आर्टिफिसर कलर्स होता है टेक्स्टर होता है काफी कुछ भारी मातरा में एडिशन होता है और कोई तो ऑथेंटिसिटी भी नहीं है कि यह हमारे हैल्थ के लिए कैसा है फिर दूसरी तरफ अन और्गराइज़ मार्केट को दे लेकिन वांट सब की है किसको पसंद नहीं कि बच्चमन में जो हमां तोड़ा करते थे उसका जो आम परना वायाना के पीते थे और आप वही ही मिल जाए और वही हेल्दीर ड्रिंक और ऑथेंटिसिटी के साथ किसको पीना पसंद नहीं होगा और मार्केट की इसी इतनी बच्पन में जब गर्मी के मौसम आते थे तो आम परना को बॉटल में भर भर के पिया करते थे और जलजेरा की तो बात ही अलग है वह या पेट खराब रहे या ना रहे उसका स्वाधी ऐसा था कि कोई उसको ना बोल ही नहीं सकता था और आज इन्होंने पेपर बूट के जरी है हमारे सारे बच्पन की यादों को नए नए अवतार देकर बोड़े तो आज इनके पास चौदा पनात्रा के डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के फूट बेस्ट एसनिक ड्रिंक्स हैं जिसके कारण आज इनके मार्केटिंग में अलग भाचान बन रही है तो इनके प्रोड़क्ट्स इनके कंजूमर्स यह आपस में एक दूसरी से रिलेट कर सकें अब पेपर बोड नाम सुनते ही याद आता है कि हमारे बच्पन में वह कागत की कस्ती जिसे हम अपनी अमीरी जीते थे तकि बच्पन में हमारे पास भी ना हुआ करते थे बाहर से रखा है ताकि जो भी पीए वो अपनी बच्पन को जीए लाइकरों ने नॉस्टैल्जिया के उपर कांट किया जिसे लोग इमोशनली कनेक्ट हो गए और इमोशनल का मतलब पैथेटिक तो पैथेटिक इनकी ब्रांडिंग होई से हुई दूसरा आप ब्रिंग लोयलेटी मार्केट के अंदर कई सारे ड्रिंगी प्रोड़क्ट्स अविलेबल थे जिसमें से ज्यादा तर कार्बोनेटेड ड्रिंग्स ही थे सुगर का भारी मातर में एडिशन था प्रिजर्वेटिव से कलर से आर्टिफिसल वह भी मतलब कि दिखाया तो हेल्थ से लेटेड कोई प्रोड़क्ट थाई नहीं और इसलिए हमारे भारत के प्रधानमंक्री सी नरेंद मोदी जी ने भी कोकापोला पेप्सिको को ये बात बोली थी कि अपने ड्रिंग्स के अंदर कम से कम दो परसंट फूट एडड के जिए इससे क्या होगा कि हेल्दी ड्रिंग में भी याच अब यह बेवरेज़ के अंदर हैं तो इन्होंने क्या करा है कि मिल्क से लिटेड वेवरेज वे इसके बटर मिल्क बदाम मिल्क थंड़ाई इसके अलावे इन्होंने सीजनल ड्रिंग्स को भी इंट्रू बारी निकालते हैं जिसके इंडिया के अंदर फेस्टिबल काफे फिर इंडिया कि बैकालते होता है तो उसमस्वें निकालते हैं पंणा कम इता है में निकालते हैं तो सरबते खास zwei Eightоров निकाला था जिसका नाम है coconut water अब यह बाता हो कि यह इन्होंने क्या करा है कि इंडिया ट्रेदिशनल फोड्स होते हैं कि यह बैठ चिकी बंदाना चिप और आम पापर जैसे कई सारे प्रोडक्ट्स हैं दोस्तों मैं बता तो आपको कि आप इनके जो भी द्रिक्स पीजोंगे आपको उसमें लगी गाए इन्हें किसे मिलावाट है भी या नहीं है क्योंकि इनके जो भी फ्लेवर साथ है वो इतने ऑथेंटिक होते हैं और तो और इनके प्रोडक्ट्स के अंदर कोई भी प्रिजर्वेटिव नहीं होता है कोई आटिफिसल कलर नहीं होता है मतलब कि जाद है यह फ्रूट्स का ही एडिसन करते है अपनी जूसेस के अंदर जो कमपणी में काम किया हुआ है अब मार्केट में जो बे रिजर्व मिलते हैं वो चाहे तो ग्लास के बोटल में प्लस्टिक के बोटल में या जादा केंस में आते थे तीनों ने क्या का रहा कि अपने पैकेजिंग बनाएं जो कि हक्सा और टाइप से होती है वो भी एक ड्व प्राइज जरूर करना चाहिए अच्छा एक चीजी उन्हें और क्या यूनिक कर रहा है कि अपने जो पाउस है उसके बॉटम को और उसको पल्टो गई तुमा एक टेक्स लेखा हो रहता है एक लाइन का जो कि आपको आपके प्रोड़क्ट को और आपके कस्टमर्स के रिलेस पाउस आपको आराम से पकड़ा जागा आप एक वाए हाथ से पांच चे पाउस पकड़ सकते हो तो वहाँ इन्होंने क्या काम किया है कि डिस्ट्रिबूशन और जो इनको ऑपरीशन मेनेजमेंट होता है इसे इनको काफ़ी बेनिफिट होता है मतलब कि अगर कि किसी डिस् पर एर्पोर्ट के ओपर भी यह दर मिल जाएगा जहां इन्होंने अगें प्राइसिंग स्ट्रेट्ट्रिबूटर हो या मरचेंट हो उनको काफे चा बेनिफिट होता है अगले इनको जो भी यह वाली पैकेजिंग है वह यह बायो डिग्रेडीबल है मतलब कि क्या हो गया कि 100% recyclable फोर्था स्ट्रेटजी मेमोरेवल मार्केटिंग विद इमोशन भाया भारत के लोग ना काफ़ यादा काइन हर्टेड है हमारे अंदर भाव उकता और दयालुता वाली जो इमोशन से वो भरे पड़े हैं तो वो चीज़ें उनकी लिए यादे बढ़के रगए पर जब इस नए प्रड़क्ट प्रड़क्ट को ट्राय करते हैं और वो शखलिंग से करने लग जाते हैं मतलब कि यादा डिलाइटफुर एक्सपरीज मिल्ता है उनको के कंपेंट सुनने के लिए अब कंपणी का फाइनेस के उपर आए तो आज तक पेबर बोट ने इनका जो टोटल रिवेन्यू था वो था 69 क्रोड का फिर फाइनेसर लाइन के लिए वेन्यू बहुं चुका था 118 क्रोड का फिर 2019 की बात के तो वहाइन के रिवेन्यू हो चुका था लेकिन दोस्तों मैं बता दू आपको कि यह कंपणी अभी तक प्रोफिटेवल नहीं हुए क्योंकि कंपणी ने भी हाले में लॉस रिपोर्ट किया हुआ हुआ है फाइनेसर लाइन में जो टोटल लॉस था वो था 60 क्रोड का लेकिन फाइनेसर लाइन के बात के लिए लॉ काफे जाध प्रोसीजर लगता है तो उसमें भी काफे से खर्च कर रहे है जहां पे इनके जो जाधे प्र लॉस निकल रहा है वो वहीं से निकल रहा है कंपणी के को फांडर का कहना है कि सेक्टर के अंदर डिस्टिबूशन चैनल को स्ट्रॉंग बनाना मजबूत बनाना अपने आप में काफे बड़ा चैलेंजिंग टास्क है और अपने आप में काफे बड़ी जीती भी है हलाकि आज के टाइम पर देखा है तो कई सारे e-commerce प्लेयर्स एविलेबल है लेकिन अगर आपको लॉंटर में गेम खेलना है तो आपके पास एक अपना डिस्टिबूश के तरफ जा पाता है बेराल दोस्तों मैं आसा करता हूं कि आज के बिजनस के सट्रडी आपके लिए काफे लाइन सैट्फूर डेही होगी अपने काफे कुछ देखा होगा काफे लेसंस देखा होंगे इनके मार्केटिंग और स्ट्राइजिस अगर वीडियो पसंद आया औ चैनल को सब्सक्राइब करो और बगल में यह बेल नौटिकरिकर्शन का आइकन है उसको प्रेस करें रखना ताकि इस तरह की नॉलज़जफू वीडियो की नोटिपिकरिकर्शन आप तक सबसे पहले पहुंच सके और बिजनस या पूरी स्टाटप वर्स रिलेटेट आपक वहाँ को रिप्लाइ करने की मिलते दोस्तों इसने तरह के नेक्स्ट और पावर्फूल इंस्ट्फूल विडियो के साथ तब तक के लिए आसको यह खुश रहिए संतु श्रीयों तंदुरूस रहिए गुडबाई जैहिंद